एक राइटर एक वैंपायर लड़की की प्यार में पढ़ता है पर प्रॉल्म तो भाई जब इस वैंपायर लड़की की सिस्टर इसी राइटर को रिजाने की कोशिश करती है हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको तो किस आप दे डैम यह हॉलोड वैंपायर स्टोरी एक्स्प्लेंट करने वाला हूँ अगर आपको वीडियो अच्छा रागता है तो प्लीसे लाइक और कमेंट ज़रूर कर दीजेगा अब बिना किस दरीके एक्स्प्लेशन स्टार्ट करते हैं मूवी स्टार्ट होती है और एक बड़े से घर में हम हमारी मैन कैरेक्टर जवाना को देख सकते हैं वो आज रात एक रोमेंटिक मूवी देख रही थी उसे बहुत ही अकेला महसुस होता है सुबा होने पर घर में बलड पड़ा हुआ था उसकी मेड वहाँ पर आई जो इसे पोच लेती है इसके बाद अगले देन वो फिर से मूवी लेने के लिए एक स्टोर में गई यही पर उसकी नजर पाउलो से मिली जो हमारा और एक मेन कैरेक्टर है पाउलो को भी जोना बहुत अच्छी लगी थी बाहर बारिश आ रही थी तो जोना घर जाने के लिए जड़ा वेट करती है तब पाउलो ने उसे अप्रोश किया उसे ड्रिंक के लिए पूछता है ये दोनों ट्रिंक के लिए और एक दूसरे वो जानने लग गए पाउलो एक्च्छल में एक स्क्रीन राइटर है वो अच्छे से राइट कर पाए इसलिए एक डिस्टिंक टाउन में वो आया हुआ है ज्वाना कहती है कि मैं पूएटरी ट्रांसलेट करने का काम करती हूँ उसे एक रियर स्किन कंडिशन है जिस वज़े से वो सनलेट में बाहर जा नहीं सकती उसे दिन बर घर में ही काम करना पड़ता है ये दोनों फिर ज्वाना के घर पर आकर टीवी देख रहे थे ज्वाना के घर पर कॉल किया जो मेड ने उठाय हुआ था पाउलो ने ज्वाना के लिए मैसेज दिया कि आज रात वो एक बार में उसका वेट करेगा उसने बहुत देर तक उसकी वेट की पर वो आई ही नहीं डारेक्ली फिर उसके घर पर भोच जाता है ज्वाना डोर पर चेन लगा करी दोर थोड़ा साई खोलती है वो उसे अब भी अंदर आने नहीं दे रही थी पाउलो कहता है तुम्हें जो भी बिमारी है हम सारे कुछ फिगर आउट कर सकते हैं प्लीज मुझे अंदर आने दो ज्वाना उसे अंदर नहीं आने दे रही थी यह बाहर से उसे किस करने लगता है किस करते-करते पाउलो का लिप पर उसने पाइट कर दिया यह बहुत ही डिंजरस बाइट था और ज्वाना ने पाउलो को घर जाने के लिए कहा अगली दिन सूपर शॉप में दोनों फेस से एक दुसरे को देखते है जौना यहां से चली गई अगली रात उससे घर पर पहुच गया था आज राज जौना ने उसे अंदर आने दिया वो जौना को फिगर आउट कर नहीं पा रहा था जौना ने कहा मेरे पास आओ उसने उसे अपने दिल पर हाथ रखने के लिए कहा गयती है मुझे हार्ट ही नहीं है मैं सनलाइट में कही बाहर नहीं जा सकती मैं एक वामपैर हूँ पाउलो इस बात पर थोड़ा सा वे बिलिव नहीं करता जौना फिर उसे अपने बेडरू में लेकर आती है यहाँ पर उसने चेंज स्वगरा बांदी हुई थी पाउलो ने उसे बांद दिया और उसे की स्वगरा करने लग गया उसे गलत लग रहा था पर उसे देखना था कि जौना उसे क्या दिखाना चाहती है वो जब excited होई तो उसके दाद निकल आए थे उसके आखों का color भी बदल गया था पाउलो को finally believe हुआ पर फिर भी वो नहीं डरता जौना के curve स्वग्राव निकाल देता है इसके बाद वो उसके साथ intimate होने लग गया तो भी जौना पाउलो को काट लेती है सुबा होने पर जौना ने कहा तुम्हारे साथ रहने के लिए में कुछ भी कर सकती थी पाउलो को काटने के बाद वो भी वैंपार बनेगा यह एक वे था उसके साथ वो रह सकती थी अब वो उसे इस वर्ल्ड के बारे में सब कुछ चीज़े सिखाएगी इस घर में इनकी जो मेड है इसे रेर ब्लड डिसॉर्डर है इस वज़े से कौना को उसका ब्लड टेस्ट करने की अर्ज नहीं होती वो किसी भी हुमन को हट नहीं करती सिर्फ एनिमल के ब्लड पर ही जीती है जौना ने पावलो से कहा कि हम कभी भी एज नहीं होंगे अगर हमें चोड भी आई तो जल्दी से हील हो जाते है हम हमेशा के लिए एक साथ रह सकते है जौना पावलो को हंट वेगरा करना सिखा दिया इसी के बैरलल में हम हमारी और एक मेन कैरेक्टर मिमी को देखते है मिमी एक रेकलेस वेंपायर है उसे जो लगता है वो कर डालती है किसी को भी टर्न कर दिया किसी भी सिटी में चली गई एक रात अचानक से वो पावलो और जौना के पास आ गई एक्च्वल में वो जौना की सिस्टर है जौना हमेशा मिमी को उसके behavior के लिए बहुत ही hate करती है मिमी ने आकर कहा कि एक week के लिए मैं यही रहूँगी एक्च्वल में जिस घर में हो रह रहे है यह उनका नहीं है एक वैंपर एक्ट्रेस है उसने उन्हें रहने के लिए जगा दी हुई थी रात में फिर यह सब मिलकर बात कर रहे थे एक्शन में मिमी पास साल से एक ही जगा पर रहे रही थी पर हो गहती है मेरे फ्रेंड्स सारे लोगों को पता चलने लग गया था इस वज़े से मुझे नॉरमल है पर जोना उसे कहते है कि वो क्रेजी है तो इम बात में पता चलेगा अगले दिन जब ज़ोना और मिमी बात कर रहे थे तो मिमी ने कहा क्या तुम अकेली पड़ गई थी क्या इसलिए तुमने पावलो को टर्न किया तुमने कहा कि तुम इससे प्यार करती ऑपर अगर सचूश में करती तो उसे इस तरीके से टर्न नहीं करती इफ हमपायरी के लाइब बहुत ही हार्ट है जौना को इस पर बहुत गुस्सा आगया उसने एक्ट्रेस को कॉल लगया कहा कि मिमी यहां रहे नहीं सकती वो आट आफ कंट्रोले कुछ भी कर सकती है एक्ट्रेस क बजाकर एक अच्छा सा घर हम बाई कर सकते हैं एक नई स्टार्ट कर सकते हैं जौना को भी आइडिया बहुत अच्छा लगा और इनका प्लान बन चुका था इसी के पैरलल में मिमी एक लब में गई वहाब एक लड़के से मिली उसके साथ इंटिमेट होकर उसे टर्न कर द लगते हो जो उसके लिए बहुत ही अट्रेक्टिव है वह यहाँ अपर उसके साथ फ्लेट कर रही थी पावलो से भाड में जाने के लिए कहता है इसके बाद एक रात यह एक्टरिस के पास एक पार्टी में आये हुए थे यहाब अजवाना पावलो को सब लोगों से मिलात है कि मेरे पास सिंतेटिक प्लड है अब तक किसी भी हुऊमन को पता नहीं है अगर पता चला तो उन्हें मार डालेंगे इस वज़े से फ्लाटी नहीं कर सकते में इस पार्टी से जल्दी घर चली वह दो लोगों के साथ जाकर घर में इंटिमेट हो रही थी ज़ो जौना घ जगड़ा हो किया था अब बहुत ही रात हो चुकी थी यह दोनों लोग जो घर से बाहर निकले अब डर रहे थे अचानक से मीमी ने उन पर हमला कर दिया अब वो लोग जब कायब हो गए तो जोना मीमी पर बहुत जादा गुसा हो गए वो से गन्फरेंट कर दिया कहती कि वो गए कहा मीमी कहती कि वो हॉस्पिडल में होंगे जोना उस पर चीट रही थी तो मीमी ने डायरे लिए उसका गला पकड़ लिया कहती है मेरे लाइफ से दूर रहो मैं जल्दी यहां से चली जाओंगी अब बहुत दीन हो चुके थे पर पावलो ने अपने एजंट को कॉल इस ने किया था एजंट उसके लिए वरी कर रहा था तो उसके टाउन में आ गया हर जगा पर उसने उसे धूंड़ने की कोशिश की पर कहीं भी धूंड नी पाया फाइनल लिओ बार में आया बार्टेंडर से बात करता है उसका पता बूझता है एक्च्वल में इस पड़ें तो बहुत ही इंपेस्ट हुआ ये डिनर पर जो आना से कहता है तुम्हारी वज़े से पावलो में बहुत सारा चेंज आया है पहले वो किसे से जादा बात नहीं करता था बहुत ही अजीब सी बुक्स लिखता था अब इस बार उसने बहुत अच्छी बुक नहीं था राद में अचाना किसी ने एजन पर हमला कर दिया ये सबना जोआना को आता है सुबह होने पर वो एजन का रूम देखना ले गई तब उससे पता चला ये सपना नहीं था एक्च्छल में उसने एजन को मारा था वो राद में अपनी अरजेस को कंट्रोल नहीं कर पाई थी वो यह सारी जगा साफ एकरा करकर इसे कंट्रोल में ले लेती है पावलो को इसके बारे में कुछ भी पता नहीं चलने देती है जाना को लगता है कि मीमी उसके लाइफ में फिर से वापस आए उसे के इंफ्लूंस की वज़े से उसे भी याजस वापस आ रही है मीमी को घर से निकालने के लिए उसने एक्ट्रेस को कॉल किया वो गया थी कि मीमी किसी को भी टर्न कर रही है वो बहुत ही रेकलेस है हम उसे इस टाउन में नहीं रहने दे सकते है एक्ट्रेस ने कहा कि थोड़े दिनों में मेरा प्ले है वो देखकर यहां से चली जाएगी एक्ट्रेस से मिलने के लिए डीनेजर लड़की बहुत ही एक्साइटेट थी यह मीमी ने देख लिया उसे कहती है कि मैं उस एक्ट्रेस की फ्रेंड हूँ तुम मेरे साथ उसके घर पर चल सकती हो आजकल जुआना मीमी को लेकर बहुत ही वरीड थी पाउलो उसे कहता है कि जाद वरी मत करो जब वो शावर ले रहा था तो अचानक से पीछे से मीमी उसके पास आ गए वो उसे कीस करने लगती है उसके साथ वो इंटिमेट हो गए जादे जादे उससे कहती है अगर तुम मुझे चाहते नहीं तो मेरे साथ इंटिमेट नहीं होते इसमें गल्दी तुमारी भी है ये जुआना से रिवेंज लेने का मीमी का प्लान था जिसके बाद नेक सीन में टीनेजर को लेकर मीमी एक्ट्रेस के घर पर आगे तो उन दोनों को उसने इंट्रोर्यूस करवा दिया एक्ट्रेस इस बात से बहुत गुसा हो गई थी वो मीमी से अकेले में बात करती है कहती है कि मैं 100 years से मैंने किसी भी human को नहीं मारा है जैसे जैसे टाइम बीता जाता है तो अपनी अर्च कंट्रोल करना ये बहुत ही hard होता है एक्ट्रेस को इस टीनेजर को देखकर कंट्रोल करना बहुत ही hard था मीमी कहती कि मैं उसे लेकर जाती हूँ मीमी ने टीनेजर को जाने से पहले पानी दिया पर एक लास टुटा हुआ था इस वज़े से टीनेजर इंजोर ठोके बलर देखकर अब एक्ट्रेस अपने आप पर कंट्रोल नहीं कर पाई वो इस टीनेजर को मार डाल दिया इसके बाद मीमी ने एक्ट्रेस से गहा इस सब चीजों को में देख लूँगी किसी को भी बता नहीं चलेगा पर सेव तुम इस टाउन में मेरे लेक घर लेकर दो मीमी हमेशा से यही रहना चाहती थी तो इसलिए उसने प्लान किया एक्ट्रेस को फशा लिया और अब उससे पैसे लेकर वो घर बाय करेगी नेज़डे पाउलो और जवाना यह दोनों अलग सिटी में जाकर अपनी न्यू लाइफ स्टार्ट करने वाले थे पर अब पाउलो को बहुत ही गिल्टी महसुस हो रहा था मीमी और उसके बीज में जो भी हुआ इस सब बात तो जवाना को बता देता है वो बैचारे बहुत हर्ट हो कही थी वो बहुत रोई इन दोनों ने इस पर बहुत सोचा जवाना भी फिर कनफेस कर दिया तुमारे एजन्ट को मैंने मार डाला था दोनों मैंसे कोई भी परफेक नहीं यह दोनों अपनी लाइफ एक साथ ही जीना जाते इसलिए एक दूसरे को उनोंने माफ कर दिया था अब मॉर्निंग में जब मीमी घर आ रही थी तब अचानक से उसके गाड़ी के सामने डियर आ गया इस वज़े से उसका कंट्रोल चला जाता है गाड़ी एक पेरिसे डख रहा है और वो बहुत ज़ादा इंजोर हो गई थी अगर वो पूरी तरीके से सुबा होने से पहले घर पर नहीं बोची तो उसके स्कीन बर्न करने लगेगी पर अपनी चोटों की वज़े से वो कुछ भी करने पाती सनलाइड की वज़े से उसकी स्कीन पर बर्न आने लगे थे वो क्रॉल करते करते घर आने की कोशिश करती है पर रस्ते में उसे उनकी मेड मिली मेड वेजवाना की बाते सुनी थी उसे बता था कि मी में एक बहुत इखटेवा एंपायर है वो इनोसेंड हुमन को मार डालती है इस वज़े से उसने उसकी कोई भी हेल्प नहीं की इसके ओपोजिट में मेड ने मिमी को मार कर उसकी बॉड़ी बैग्स में भरती इसके बाद पावलो औजवाना या अपनी न्यू लाइफ स्टार्ट करने के लिए एक अलग सी सीटी में चले गए यह जैसे भी है वैसे इन दोनों ने एक दूसरे को एकसेप्ट कर लिया है इसे के साथ यह मूवी एंड हो जाती है अगर आपको एकस्प्लेशन अच्छा रगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा यह बहुत सारी मूवीज लेकर आते रहता हो तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकों दवने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक निमूवी के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिया